Chapter third metals and non metals के अंदर बात की जाए, आज हम सीखने जा रहे हैं Chemical Properties of Metals है, और ये topic Physical Properties of Metals से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से यहां बहुत सारे क्वेश्चन सीबीएसई बोर्ड देती आ रही है और ये पार्ट टू है। इससे पहले पार्ट वन डिस्कस किया था फिजिकल प्रॉपर्टीज है, इसीलिए सारे लेक्चर को फॉलो करते चलो। बात की जाए कौन कौन से चैप्टर्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। Chapter first chemical reactions and equation, chapter second acid and salt, biology के दोनों चैप्टर हम कर चुके हैं, life process and control and condition. जल्दी से हम इस चैप्टर को भी खत्म कर देंगे। सो, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, बहुत सारे शॉर्ट ट्रिक से याद करवाए हुए हैं, बहुत एंजॉय करने वाले। और हाँ, मैंने सुना है आप सब्सक्राइब नहीं करते हो, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर देना और जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपने Chemical Properties of Metals को इस लेक्चर से। तो यहां से स्टार्ट करते हैं अपने आज के टॉपिक को, and that is Chemical Properties of Metals है। और ये जो केमिकल प्रॉपर्टीज है, हम यहां पर केमिकल रिएक्शन की बात करने जा रहे हैं। इससे पहले हमने डिस्कस किया था Physical Properties of Metals है, और ये टॉपिक उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां बहुत सारे केमिकल रिएक्शन से हम डील करने वाले हैं और यहां पर बहुत सारे एक्सेप्शन है जिसको मैं निमोनिक्स की फॉर्म पे याद करवाने वाला हूं, और इसी वजह से ये लेक्चर बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट बन जाता है। देखा जाए हम क्या करेंगे, आपके पास मेटल है और मेटल का रिएक्शन करवाएंगे। किस किस के करवाएंगे? सबसे पहले आपका है रिएक्शन विद एयर। अब सर एयर मतलब आपका आज बेटा एयर में मैं कौन से गैस की बात करूंगा, आपका O2। आप सबको पता है इस एयर के अंदर बहुत सारी आपके गैसें होते हैं, जिनमें से एक गैस की बात मैं कर रहा हूं, ऑक्सीजन है। तो हम ये देखना चाहते हैं कि देखो हम केमिकल प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है हम देखना चाहेंगे फिजिकल नहीं कि रिएक्शन करवा के, और जब रिएक्शन करवा के आपको किसी चीज की पता चलता है, इसी को केमिकल प्रॉपर्टीज कहते हैं। देखा जाए तो सिंपल सा स्टेटमेंट आपका कुछ आपको याद आया, ये चैप्टर फर्स्ट में आपने देखा था, यहां पर क्या था, आपके पास मैग्नीशियम का रिबन था, और हम सब सीख चुके हैं कि जो मैग्नीशियम है वो आपका मेटल है, पक्की बात है। अच्छा बेटा, तो यहां पर आपका मैग्नीशियम जब बर्न होता है तो ऑब्वियस सी बात है मैग्नीशियम ऑक्सीजन से कंबाइन करेगा और बन जाता था मैग्नीशियम ऑक्साइड है। कुछ ऐसा ही आपने चैप्टर फर्स्ट में सीखा था। रिलेट करो कि आपके पास कॉपर का पाउडर था और जब कॉपर आपका रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन के साथ बन रहा था कॉपर का ऑक्साइड है। तो एक जनरल अगर आप इक्वेशन देखोगे, बोलो कि आपका जल्दी से आपका मेटल प्लस में आपका O2 हो जाएगा मेटल ऑक्साइड, मतलब मेटल जब ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो मेटल का ऑक्साइड बनेगा। और आपको याद होगा जस्ट फर्स्ट लेक्चर डिस्कस किया था हमने, बोलो क्या, हाँ जी, कि आपके पास जो मेटल का जो ऑक्साइड है उसका अगर आप एक्वेस सोल्यूशन लोगे, कुछ याद आया आपको, MOB, MOB metallic oxides आपका बेसिक इन नेचर है, जिसका सोल्यूशन लेंगे तो कैसा होगा, आपका बेसिक इन नेचर, मतलब वो आपका रेड लिटमस को ब्लू कर देगा। हंड्रेड परसेंट है कि पढ़ा जाए, बोलो क्या है कि जो मेटल्स है वो किससे कंबाइन करेगा, आपका ऑक्सीजन से, क्या बन जाएगा, मेटल का ऑक्साइड है। एग्जाम्पल से समझते हैं, ध्यान दिया जाए।
ये रे प्यारे से एग्जांपल है। यहां पर देखो क्या है, आपके मान लो कॉपर है, अगर इस कॉपर का रिएक्शन आप O2 से कराओगे तो आपका क्या बनने वाला है, ध्यान दीजिए बेटा। यहां पर क्या करना है देखो, आपको कॉपर लेना है और साथ में आपका O, ये आपका केमिकल जो आपका फॉर्मूला है वो लिखना बहुत जरूरी है। अगर आपको ये नहीं आता बच्चा तो मैं इस वीडियो की ना आपके कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा how to write chemical formula. तो आप सीखोगे, अच्छा आपको ऐसे आता होगा, आपको प्लस का टू और ये आपका माइनस का टू है, और ये क्रॉस कराओ कुछ ऐसा क्या बनेगा आपका, सेम सेम कट जाएगा, सी यू ओ बन जाएगा और खत्म। इसको आप बैलेंस करोगे तो बेटा यहां पर टू आ जाएगा और यहां भी आपका टू आ जाएगा, कॉल लोगे ना, और सेम वैसी है। मेन दिक्कत कहां देखो, ऐसे एग्जाम्पल अब मैं बात करूं एल की, जब से बात करूंगा एल की प्लस में आपका O2 है। अब बच्चे क्या कर देंगे, ऐसे आ जाओ लो ए एल ओ, यहां गलती हो जाती है। अब आप मुझे बताओ यहां पर सी यू ओ था तो क्या यहां पर ए एल ओ का आपका आंसर नो है। पूछो क्यों, क्योंकि जब मैं यहां पर रिएक्शन कराऊंगा, जब मैं केमिकल फॉर्मूला बनाऊंगा, आ जाओ देखा जाए बेटा, देखो ये आपका ए एल है तो ये आपका ये ए एल और ये आपका ओ है, ये प्लस का थ्री और ये माइनस का टू, अब कराओ, यस ये गलती बच्चे करते हैं और ये आपने नहीं करनी है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड ये हो जाएगा। ये तभी करोगे जब आपको केमिकल फॉर्मूला लिखना आता होगा। अब बैलेंस करो, यहाँ टू आ जाएगा, देखो यहां पर आपका बी फास्ट, हाँ जी, तो अब ये देखो यहां पर ए एल टू है तो यहां पर टू अभी लगा दो थोड़ी देर के लिए, और यहाँ ओ टू है, ओ थ्री है, तो कुछ ऐसा जुगाड़ लगाओ कि आपका ओ सेम हो जाए। तो एक काम करो, इसको टू से कर दो और इसको थ्री से कर दो, तो कितना हो गया, सिक्स हो गया, और यहां भी सिक्स हो गया, इसकी वजह से ए एल चार, तो यहां पर टू की जगह क्या कर दो बेटा, फोर कर दो। ऐसे कुछ इस तरीके से आपने यहां पर बैलेंसिंग करनी है और आपका केमिकल आपका इक्वेशन लिखनी है। और साथ में बोलो क्या यहां पर आ जाओ बेटा, बी फास्ट आपका एम जी होगा प्लस में आपका ओ टू, क्या बनेगा, सेम वही आपका एम जी ओ बनेगा। कैसे बना देखो, यहां पर आपका एम जी है और ये आपका ओ है, ये प्लस का टू, ये माइनस का टू, आपका क्रॉस किए कट गया और एम जी ओ बन गया। सेम बैलेंस करोगे टू आएगा कुछ इस तरीके से। तभी मैं कह रहा था कि chapter first, chapter second, chapter third तीनों रिलेट करेंगे। चैप्टर फोर थोड़ा सा अलग है बट ये साथ में चल रहा है। तो क्या ये सभी को फर्स्ट सेकंड थर्ड आया? यहां जब मैं भी अपने Class 10 में था ना, यहां पर टू क्यों आया, यहां पर टू क्यों नहीं आया, ये डाउट मुझे बहुत ज्यादा परेशान करता था। बट मैं उम्मीद करता हूं कि शायद ये डाउट आप सबका यहां पर नहीं होना चाहिए। क्या सभी को आया? ठीक है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं। जब क्लास में बहुत सारे बच्चे बैठते हैं, अगर सबको इकट्ठे पढ़ा रहा हूं, तो क्या सबका जो कैचिंग पावर है, जो सीखने की, जो कह सकते हो आप, वो जो पोटेंशियल है, क्या सेम होता है? नहीं सर, कि कोई बहुत जल्दी समझ जाता है, किसी को ज्यादा टाइम लगता है। वैसे अब आप मुझे बताओ, इतने सारे मेटल्स हैं, मैंने कहा बहुत सारे मेटल्स हैं, तो क्या सबकी रिएक्टिविटी एक जैसी होगी? आपका आंसर नो है। हर मेटल्स की रिएक्टिविटी अलग-अलग होती है। जब मैं आपके पार्ट थर्ड में बात करूंगा Reactivity series की ना, तो आप देखोगे आपने मेटल्स को अरेंज कर रखा है in the order of decreasing reactivity, तो आप देखोगे अलग-अलग मेटल्स अलग-अलग वे में रिएक्ट करेगा। सेम ऑक्सीजन के साथ है। तो आ, अब देखो सब बिल्कुल ध्यान से यहां पर आ जाओ।
उससे पहले अनअकैडमी का टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन लिंक आ जाओ, यहां पर आ जाओ। देखो क्या है, ये जो पॉइंट्स है ना, यहां से सीबीएसई क्वेश्चन पूछती है। देखो आप सबको पता है, ये सबको पता लग गया कि मेटल प्लस में O2 मेटल का ऑक्साइड होता है। अब ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट पे मैं एक्सेप्शन की बात करने वाला हूं, कुछ अलग-अलग मेटल्स की कुछ अलग-अलग प्रॉपर्टी की बात करने जा रहा हूं। यहां से क्वेश्चन बनाया पढ़ा जाए, different metals show different reactivity towards आपका ऑक्सीजन है। एक एक करके सारे पॉइंट को डिस्कस करूंगा और ऑब्वियस सी बात है, आप एबी के एस अच्छे बच्चे कैसे संतोष सर जैसे कि क्लास में आए हो, तो ये याद कैसे करना है उसको मैं शॉर्ट ट्रिक की फॉर्म पे याद करा के जाऊंगा। बस आप कहानी की तरह सुनते जाओ। देखा जाए, आपने याद है बेटा जब मैंने लेक्चर फर्स्ट को डिलीवर किया था, वहां ये पॉइंट डिस्कस के बोलो क्या है, ये आपका एल आई, ये ली ना, बोलो ली ना का, ये मैंने कहा था कि ये इतने रिएक्टिव होते हैं, लिथियम सोडियम पोटेशियम इतने ज्यादा रिएक्टिव है कि इसको ना अगर आप गलती से बाहर रख दोगे तो एयर में ऑक्सीजन है, बहुत तेजी से ऑक्सीजन से बढ़ जाते हैं। वो क्या है <laughs> कुछ इस चौड़ में। तो अब आप मुझे बताओ, इसे अगर बाहर रखोगे तो एक तो आपका ऑक्सीजन है एयर में, और अभी आप पढ़ोगे मेटल का रिएक्शन वाटर के साथ है, वो भी बहुत खतरनाक है। तो ये इतने तेजी से रिएक्ट करते हैं और साथ में ना जो ऑक्साइड बनेगा, जैसे आपने देखा अभी बेटा कि मान लो Na है, तो अगर मैं Na की बात करूं, बोले Na देखो Na आ जाओ, तो यहाँ पर जो Na है, Na किससे बढ़ेगा आपका O2 से, और क्या बनेगा आपका Na2O, ये आपका सोडियम ऑक्साइड बनेगा। और ये इतना तेज होता है, इतना ज्यादा यहां पर हीट एनर्जी बनेगा, बी फास्ट हीट एनर्जी आपका रिलीज होगा। एक्सोथर्मिक है, हाईली एक्सोथर्मिक है कि जो हीट बनेगा उसकी वजह से ये बर्न हो जाता है। सेम आपका लिथियम, सेम आपका पोटेशियम है। तो पढ़ा जाए, देखो metals such as potassium and sodium react so vigorously, बहुत तेजी से, so that they catch fire kept in the open. अगर आप इसे ओपन रखोगे तो फायर पकड़ लेगा। सो, इसीलिए हम नहीं चाहते कि ये एक्सीडेंटल फायर हो जाए। Hence, to protect them and to prevent accidental fires, they are kept immersed in the kerosene oil. उन्हें केरोसिन के ऑयल में डिबो के रखा जाता है ताकि ऑक्सीजन उसे कांटेक्ट ना कर सके। अभी आप देखोगे ये जो एयर के अंदर मॉइस्चर है उससे बढ़ जाता है, वाटर से ही बढ़ जाता है। तो सबसे अच्छा ये केरोसिन के ऑयल में डिबो के रखा जाए ताकि वो बाहर के ऑक्सीजन, बाहर के वाटर वेपर से रिएक्ट ना करे। इसका मतलब ये क्या बताना चाह रहा है कि लिथियम, सोडियम और जो पोटेशियम ये बदमाश है, बहुत ज्यादा रिएक्टिव है। 100% है कि आ जाओ, सब ध्यान दो बेटा, आ जाओ। बोलो कि आपका देखो ये पढ़ो, सिर्फ पढ़ो, surface of magnesium, aluminium, zinc और पीबी, लेड है। मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और लेड है, चलेगा। ये are covered with a thin layer of oxide है। ये बहुत चंट होते हैं, पूछो कैसे। मान लो ये आपके पास मैग्नीशियम है, ठीक है, तो मैग्नीशियम क्या करेगा बच्चा, इसके आसपास ना जो O2 है इस O2 से रिएक्ट कर लेगा। जब मैग्नीशियम O2 से करे क्या बनेगा आपका MgO, मतलब इसके ऊपर ऐसे मान लो इसके ऊपर एक लेयर बन चुकी है किसकी, मैग्नीशियम ऑक्साइड की। अब मान लो बाहर से फिर से कोई ऑक्सीजन आने की कोशिश करेगा तो क्या वो उससे भिड़ेगा? नहीं सर। तो क्या लिखा है, are covered with a thin layer of oxide. जैसे आपको मैग्नीशियम की बात करोगे तो मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर है जो कि इसको फिर से ऑक्सीडेशन से बचाएगा। अब इसको याद कैसे करना है, बोलो आपका जल्दी से बोलो, मांगे आलू जान पांच बार। जान जो है आलू मांग रही है पांच बार, क्योंकि उसे पता है कि लेयर बनने वाली है और एक बार लेयर बन जाएगी तो आपका जो आलू है वो अंदर नहीं आ पाएगा। बोलो मांगे आलू जान पांच बार, पक्का बच्चा सभी को आया? हाँ जी सर। तो ये क्या होता है यहां पर, ये अपना फटाफट से ऑक्सीजन से कंबाइन करते हैं और जल्दी से वो ऑक्साइड की लेयर बना लेंगे जो कि फिर से ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीजन के ऐड होने से बचाएंगे। पक्का ना? आ जाओ देखो नेक्स्ट बोलो क्या, देखो हम इनकी बात कर रहे हैं आपका एफई, आयरन आपका बर्न नहीं होगा, मतलब आयरन इतने तेजी से ऑक्सीजन से नहीं बढ़ेगा, बट अगर छोटे छोटे आयरन का देखो छोटे छोटे आयरन का पीस या आयरन का पाउडर है तो बहुत तेजी से रिएक्ट करता है बिकॉज ज्यादा सरफेस एरिया मिल जाएगा। और ये बोलो कि आपको जल्दी से बोलो आपका ये है आपका आयरन के छोटे छोटा पाउडर या फिर आयरन का आपका बोलो क्या है फाइलिंग्स, कॉल लोगे नहीं कॉल लोगे? यस सर कॉल लेंगे। ये बहुत तेजी से रिएक्ट करेगा। तो ऐसे आएगा, ऐसा कौन सा मेटल है जो इतने जल्दी O2 से नहीं भिड़ेगा बट उसका जो आपका फाइलिंग है वो तेजी से करेगा, तो आपका आंसर क्या है? आपका Fe है। डरे क्या? आ जाओ। अब सेम वही कहानी है, कॉपर बर्न नहीं होता, कॉपर पूरा जलता नहीं, बस क्या होगा देखो, ये आपको याद आया यहां पर आ जाओ देखा, ये जो कॉपर है इसके ऊपर ना एक लेयर बन जाती है कॉपर ऑक्साइड का, वो बर्न नहीं हुआ, सिर्फ उसके ऊपर एक ऑक्साइड का लेयर आ चुका है। एंड यस पढ़ा जाए क्या लिखा देखो, copper does not burn but is coated with black copper oxide है। और ध्यान दो वहां से क्वेश्चन पूछा गया है, कॉपर ब्राउन रंग का था, जैसी ऑक्सीजन से कंबाइन करता है तो आपको कॉपर ऑक्साइड बनेगा, और जो कॉपर ऑक्साइड है ना ये भी नोट कर लेना, कॉपर का यहां पर चार्ज बोलो क्या टू है, पक्की बात है, यस सर। और यहां पर ये कौन से कलर का हो जाएगा बोलो ब्लैक, तो ब्राउन से ब्लैक हो जाएगा। उसके बाद क्या बोलना बच्चा देखो, हाँ जी एयू और एजी, एयू से गोल्ड, ये रहा हमारा गोल्ड, और एजी से आपका सिल्वर, ये आपका ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं करते। इस पॉइंट को नोट करो, पूछो क्यों? आपने देखा होगा बच्चा रिएक्ट तो करेंगे बहुत धीरे करेंगे, बहुत धीरे, इनका रिएक्शन बहुत स्लो है, तभी तो जो ज्वेलरी होती है वो सिल्वर और गोल्ड की बनी होती है, इतने जल्दी वो ऑक्सीजन के साथ भिड़ेंगे नहीं और उसमें Corrosion टेक्स प्लेस नहीं करेगा, तभी तो इतने महंगे हैं बच्चा।
डन है क्या? और लेकिन जो आपका ये आयरन है ये क्या करेगा, ब्राउन रंग की कोटिंग को शायद रस्ट बना लेता है। तो ऐसे में हमने क्या सीखा, अलग अलग मेटल्स आपकी अलग अलग रिएक्टिविटी को शो करते हैं। बोलो आपका ली नाक इतने इतने ज्यादा रिएक्टिव है कि आपको केरोसिन के ऑयल में डिबो के रखा जाएगा। मांगे आलू जान पांच बार, ये क्या करेंगे, तुरंत ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करके एक ऑक्साइड की लेयर है। एफई बर्न नहीं होता बट आयरन की जो फाइलिंग्स है विग्रसली, और आप कॉपर बर्न नहीं करेगा बट कोट होगा कॉपर ऑक्साइड का। और आऊं आज, बोलो आपका बी फास्ट क्या बोलना, आऊं आज, आऊं आज, ये इतने ज्यादा अनरिएक्टिव है। कोई पूछे ऐसा क्यों नहीं करते बेटा, ये बहुत कम रिएक्टिव है, तो आप बोलोगे due to the low reactivity ये इजीली ऑक्सीजन से कंबाइन नहीं करेगा, बहुत लंबा समय लग जाएगा। क्या सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए बच्चा? ये जो आपको याद रखना है लंबे समय तक बहुत जरूरी है। अगर वो आपने सीख लिया तो यहां से बहुत सारे एमसीक्यू बनेंगे, अभी आप देखोगे पक्का। चलो आ जाओ, देखा जाए, ठीक है। अब आप मुझे बताओ, अभी जस्ट हमने देखा था कि एमओबी, छोटी सी बात है, काम की है। एमओबी बोले तो आपका मेटल का ऑक्साइड बेसिक इन नेचर है। कुछ याद है आपका, मैं मैग्नीशियम ऑक्साइड का जब वाटर से कंबाइन करूंगा तो ऑब्वियस सी बात है क्या बनेगा आपका, बनेगा मैग्नीशियम आपका हाइड्रो ऑक्साइड है। कोई पूछे इसका जो सोल्यूशन है उसका नेचर कैसा है, तो हमने सीखा था मेटालिक ऑक्साइड आपका एक्वस सोल्यूशन में बेसिक होगा, तो ब्लू को रेड करेगा, रेड को ब्लू करेगा बच्चा, जल्दी से बोलो। हाँ जी सर ये करेगा आपका रेड को ब्लू है। अब यहां पर आ जाओ, बीच के बिच्छू है, बोलो आपका, बोलो आलू, बोलो आलू जान, बोलो आपका आलू जान। आलू जान का जो ऑक्साइड है, अगर मैं आलू का ऑक्साइड बनाऊंगा तो बनेगा A L two O three और जिंक का बनाऊंगा तो बनेगा जेड एन ओ। अभी सीखा तो अच्छा कैसे बना, देखो आपका ये ए एल है और आपका ये ओ है, ये प्लस का थ्री ये माइनस का टू, क्या बनेगा आपका A L two O three, और ये जिंक है और आपका ये ओ है, ये प्लस का टू ये माइनस का टू, क्या बनेगा आपका जेड एन ओ है। इनका जो ऑक्साइड है, अब बताओ इनके ऑक्साइड, ये मेटल है, अगर ये मेटल है तो इनके ऑक्साइड का नेचर कैसा होना चाहिए, बेसिक है, बट ये एक्सेप्शन है। ये ऐसे मेटल के ऑक्साइड है जो बेसिक तो हैं और साथ में ये एसिड की तरह भी बिहेव करते हैं, डुअल नेचर शो कर रहे हैं। आप बताओ जब ये बेस की तरह बिहेव करेंगे तो एसिड से भिड़ेगा, और हम सीख चुके हैं कि एसिड प्लस में जो बेस है क्या बनता है बेटा आपका, सॉल्ट प्लस में वाटर बनेगा, या इसका वाइस वर्सा करो, बेस प्लस में आपका एसिड क्या बनेगा आपका, सॉल्ट प्लस में वाटर है। इसका मतलब जब ये आपका बेस की तरफ बिहेव करेंगे तो आपका एसिड से कंबाइन करके सॉल्ट प्लस वाटर, और जब ये एसिड की तरह बिहेव करेंगे तो आपका बेस से रिएक्ट करके सॉल्ट प्लस वाटर है। इसको एग्जांपल से समझते हैं। आप मानोगे बच्चा यहां से सीबीएसई ने क्वेश्चन पूछा हुआ है, फिर आप ये समझो व्हाट आर एम्फोटेरिक है। एम्फोटेरिक का मतलब बेटा क्या बोलो, डुअल नेचर है। बोलो बी फास्ट आपका डुअल नेचर वाला ऑक्साइड है। पढ़ा जाए बी फास्ट क्या सीखा देखो हमने, बोलो मेटल का ऑक्साइड, ऐसे मेटल के ऑक्साइड जो कि आपका एसिड्स और बेस दोनों से आपका रिएक्ट करेगा और आपका सॉल्ट और वाटर देगा, इसी को क्या बोलते हैं आपका एम्फोटेरिक ऑक्साइड है।
एग्जाम्पल की बात करोगे बेटा आपका बोलो बी फास्ट, आपका जिंक ऑक्साइड है और साथ में आपका A L two O three है। अब एग्जाम में आता है एग्जाम्पल से समझाओ, ध्यान से देखो आपके एनसीईआरटी का ही एग्जाम्पल है। यहां मुझे बताओ ये A L two O three है, मुझे अभी ये नहीं पता कि किसकी तरह बिहेव कर रहा है। सामने देखो, सामने कौन है आपका, ये एसिड है, आपका HCl है बेटा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। तो अगर ये एसिड है तो पक्का ये क्या होगा, बेस की तरह बिहेव करेगा। और यहां देखो ये बेस है बच्चा, सोडियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस है, तो अगर ये बेस है तो किसकी तरह बिहेव करेगा, ये आपका एसिड की तरह। तो क्या इस एग्जाम्पल में इस केमिकल इक्वेशन से आप ये समझ पा रहे हो कि आपका सेम जो A L two O three है यहां पर बेसिक और यहां पर एसिडिक की तरह बिहेव कर रहा है। तो can we say that A L two O three is an example of amphoteric oxide? आपका आंसर यस होगा। अब ये प्रोडक्ट कैसे बने ये सीख लो। देखो सिंपल सा है, आपका बेस प्लस में एसिड है, वाटर तो बनेगा क्योंकि बेस प्लस एसिड हो या एसिड प्लस बेस हो, सॉल्ट प्लस वाटर है, ये सॉल्ट और ये भी सॉल्ट है और प्लस ये वाटर, ये कैसे बना सब ध्यान से देखो। देखो यहाँ पर A L two O three था ना, तो यहाँ पर जो ये ए एल है और जो सी एल है दोस्ती करिए, देखो ए एल और सी एल ने दोस्ती करिए, प्लस का थ्री और ये माइनस का वन, क्या बनेगा जल्दी से बोलो आपका A L C L three. क्या सभी को आया? इसका नाम बताओ मुझे, एल्यूमिनियम क्लोराइड, नोट कर लो, ये अपने एनसीईआरटी पे नोट कर लो, काम आएगा। बोलो आपका एल्यूमिनियम, जल्दी से, यस आपका क्लोराइड है। आ जाओ यहां देखो बहुत काम का है, यहां पर जो बना है आप देखो सबसे पहले हुआ क्या, आपका देखो ये जो एल ना एल, ये जो एल है, इस एल की दोस्ती किससे हुई है जल्दी से बोला चैप्टर, इस एल की दोस्ती आपका ओ से, और ए एल ओ ने क्या बनाया कुछ ऐसा, ये सब नोट कर लो जल्दी से। आपका यहां पर जो एल है बेटा देखो आपका एच टू बाहर आ गया, आपका जो एल है और ये आयन है, इसको बोलते हैं एल्यूमिनेट आयन। क्या बोलते हैं आपका, इसे कहा जाएगा एल्यूमिनेट आयन है। और ये जो एल्यूमिनेट आयन है ये किससे भिड़ने वाला आपका सोडियम से, बी फास्ट, आपका सोडियम से भिड़ेगा। तो मुझे बताओ आपके पास ये देखो Na है और यहां पर ये एल्यूमिनेट है, ये आपका A L O two, ये प्लस का वन, ये माइनस का वन, क्या बनेगा N A A L O two and N A A L O two, and this is called aluminate. तो नाम बताओ सोडियम एल्यूमिनेट पढ़ा जाए, सोडियम एल्यूमिनेट है। अगर आपने चैप्टर सेकंड पढ़ा था एसिड बेस एंड सॉल्ट है, वहां क्या सीखा था, एक था N A two Z N O two, वहां कैसे देखो ऐसे, ये आपका Na था और ये आपका Z N O two था, डन आपका, ये प्लस का वन, ये माइनस का टू, और ये बना था सोडियम जिंकेट, बी फास्ट, ये सोडियम जिंकेट था और ये सोडियम एल्यूमिनेट है। ये छोटी छोटी बातें बच्चे भूल जाते हैं और यहां पर ए एल टू लगा देंगे, तो ये गलती नहीं करनी। क्या सभी को अच्छे से आया? एल्यूमिनियम क्लोराइड और आपका एल्यूमिनियम सोडियम एल्यूमिनेट है, और इस तरीके से आपने सीखा ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड का एग्जाम्पल है। आगे बढ़ते हैं, चलो क्या है, डन डन डन। तो यहां क्वेश्चन आपसे पूछा गया, पढ़ा जाए, ऑल दो मेटल, आपके जो मेटल है वो आपके बेसिक ऑक्साइड है, बोलो एम ओ बी, तो कौन से यहां पर फॉलोइंग मेटल्स बनाएगा एम्फोटेरिक? जस्ट अभी सीखा कौन सा एम्फोटेरिक ऑक्साइड बनाएगा, ऑप्शंस आपके सामने हैं। और अभी सीखा था आलू जान, तो आपका जान तो है नहीं, आलू मिल गया, तो इसका जो ऑक्साइड है कौन सा, A L two O three, ये आपका दिखाएगा एम्फोटेरिक ऑक्साइड से। और ये आपका एक बार बनाता है एल्यूमिनियम क्लोराइड और दूसरा एलु-, आ, सोडियम एल्यूमिनेट है। पक्का सभी को आया एग्जैक्टली। चलो क्या है, तो हमने यहां पर सीख लिया है। और ये डू यू नो है बेटा, ये कभी कभी ना डू यू नो से भी क्वेश्चन आ जाता है, देखोगे आप एनसीईआरटी पर है, यहां पर है क्या देखो, आ, एक प्रोसेस है, एक बार सब मेरे पीछे पीछे बोलेंगे बेटा, एनोडाइजिंग, बोलो आपका एनोडाइजिंग है। बी फास्ट, यहां पर आ जाओ। जस्ट अभी क्या सीखा था हमने यहां पर, हाँ जी बोलो, मांगे आलू जान पांच बार। तो ये जो एल, मैं इसकी बात कर रहा हूं, इसमें इस एल की बात कर रहा हूं, यहां जल्दी से आ जाओ। एनोडाइजिंग एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर हम क्या करते हैं, ये जो एल है ना, एल, इस एल के बाहर, इस एल के बाहर एक ऑक्साइड की लेयर बना लेते हैं, A L two O three. अब सर आप बोलो सर वैसे हम इतने बिजी हैं तो ऐसा काम करने से क्या फायदा होता है, आप मुझे बताओ। अगर ये एक बार ऑक्साइड की लेयर बन जाएगी तो क्या ये इससे Corrosion से बचाएगा? Corrosion क्या होता है बेटा, बेसिकली जब मेटल्स को एक्सपोज करते हो बाहर तो उसकी जो प्रॉपर्टी अलग हो जाती है, वो डल हो जाते हैं। तो हम चाहते हैं वो चीज ना हो, इसीलिए आपका एनोडाइजिंग करेंगे। और एल्यूमिनियम के लिए एनोडाइजिंग कहते हैं। पढ़ा जाए देखो, anodizing is a process of forming a thick oxide layer of aluminium. हम एक ऑक्साइड की लेयर बना लेते हैं। देखो एल्यूमिनियम पढ़ा जाए बेटा, develops a thin oxide layer when expose to air. This aluminium oxide coat, coat makes it resistant to further corrosion. ये बचाएगा, ये Corrosion से बचाएगा, पक्की बात है क्या। और साथ में हम और ज्यादा रेसिस्टेंस क्रिएट कर सकते हैं, कैसे, इसकी लेयर को और थिक करके। ऑलरेडी हो जाता है, इसको और थिक कैसे किया जाएगा बेटा, एनोडाइजिंग के प्रोसेस से। पढ़ा जाए देखो, the resistance can be improved further by making the oxide layer thicker. क्या सबको दिख रहा है बच्चा? क्या आपको प्रोसेस दिख रहा है? देखो यहां पर ये रहा आपका एल्यूमिनियम है, तो एल्यूमिनियम को ना यहां पर क्या करेंगे जल्दी से, वो आपका एनोडाइजिंग है, जहां पर एल्यूमिनियम की जो स्ट्रिप है इसको बनाया जाता है आपका एनोड, और यहां सोल्यूशन पे क्या रखा जाएगा, एच टू एस ओ फोर है। और जब इलेक्ट्रिसिटी को पास कराया जाएगा हम ये देखेंगे कि आपका जो एल है वो किससे कंबाइन करेगा, जल्दी बोलो आपका ओ टू से, और आपका बन जाएगा आपका ए एल टू ओ थ्री, जिससे उसको फर्दर आपको क्या मिलेगा, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो क्या मिलेगा। हाँ जी, आपको एक अट्रैक्टिव लुक मिलेगा, उसको और रेसिस्टेंस से बचाया और Corrosion से बचाया जा सकता है। पढ़ा जाए देखो, जो आपका ऑक्सीजन गैस ना एनोड पे इन्वॉल्व होगा वो एल्यूमिनियम से रिएक्ट करके बनाएगा थिक प्रोटेक्टिव ऑक्साइड लेयर है। डन है क्या? कभी कभार आप मानोगे नहीं यार, हम पूरे साल भर एनसीईआरटी एनसीईआरटी करते हैं और कुछ छोटी छोटी चीज को मिस कर देते हैं, जिसकी वजह से कुछ एक आध क्वेश्चन आपके रह जाते हैं। मैं आपसे बोलूंगा सौ में से सौ का प्लान है हमारा, तो हर एक चीज करनी जरूरी है। आ जाओ चलो ठीक है, अब हमने सीखा मेटल, याद रखना मेटल प्लस में ऑक्सीजन, मेटल का ऑक्साइड है। दूसरा आ जाओ, reaction of metals with water, कि मेटल्स का रिएक्शन वाटर के साथ कैसा है। एक बार इसको रीड करो बच्चा, बी फास्ट, बहुत सिंपल है। बोलो आपके पास अगर मान लो मेटल है, अगर मेटल वाटर से रिएक्ट करेगा तो यहां मेटल का ऑक्साइड देगा, साथ में आपका हाइड्रोजन गैस देगा। ये एक जनरल फॉर्म है, मेटल प्लस में वाटर, मेटल का ऑक्साइड प्लस में आपका हाइड्रोजन है। छोटा सा एग्जांपल से मान लो अगर मैं Na लेता हूं तो Na प्लस में आपका वाटर है, क्या बनेगा जल्दी बोलो आपका, आपका Na2O बना और साथ में आपका हाइड्रोजन गैस है, 100% है क्या? और ये Na2O क्यों आया? क्योंकि आपका Na का ऑक्साइड बनेगा तो ये प्लस का 1, ये माइनस का 2। ये छोटी छोटी गलती आपको नहीं करनी, सभी को आया ना। उसके नीचे क्या है, अब होता क्या यार, कुछ कुछ बोलो आपका कुछ कुछ मेटल के ऑक्साइड, आपको याद है, आपको याद है आपका ये लीनाक, ये इन्हें अल्कली मेटल्स कहते हैं, लीनाक, इनके जो ऑक्साइड है, बी फास्ट, इनके जो ऑक्साइड हैं वो वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं। तो अगर मेटल का ऑक्साइड है, और सुनो अगर वो वाटर में डिसॉल्व हो सकता है तो फिर से वाटर से भिड़ेगा और क्या बना देता है आपका मेटल का हाइड्रोक्साइड है। I repeat, metal plus water, metal का ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन है। अब ऐसे मेटल के ऑक्साइड जो वाटर से भिड़ सकते हैं, जो वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं, सारे नहीं होते, सारे नहीं होते बच्चा, कुछ कुछ होते हैं। एग्जाम्पल लीनाक, इनका ऑक्साइड तो होता है। सेम बच्चा कैल्शियम है आपका, मैग्नीशियम है, इनका भी ऑक्साइड आपका हो जाएगा। अभी इतने ध्यान रखने हैं, फिर क्लास 11 की केमिस्ट्री पढ़ोगे अपने आप सीख जाओगे। तो मेटल का ऑक्साइड प्लस वाटर क्या बनेगा, मेटल का हाइड्रोक्साइड। अब यहीं आ जाओ, यहीं आ जाओ बेटा कि अगर ये Na2O है, अगर आप इसको फिर से वाटर से कराओगे तो ये बनाएगा सोडियम हाइड्रो, मतलब सोडियम का हाइड्रोक्साइड है, पक्का नाम। अब यहां पर कुछ ऐड होगा, वो क्या होगा हम सीखने वाले हैं। क्या सभी को जनरल तरीके से आया, ये सबने ध्यान रखा ना? ओके सर। अब मैंने हर बार कहा था अलग अलग मेटल्स की अलग अलग रिएक्टिविटी होती है, तो ड्रामे तो ये भी करेगा <laughs> अलग अलग ड्रामे ये भी करने वाले हैं और उसी ड्रामे से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखा चाहिए बिल्कुल ध्यान से, बहुत शान, ये बहुत ज्यादा काम का है, इसलिए ध्यान से देखना बच्चा। जल्दी से हम यहां पर आ जाओ, आ जाओ और आ जाओ है कि आपके पास, मैंने कहा था ना, जैसे आपका ये लिथियम है, ये आपका लिथियम, आपका सोडियम और पोटेशियम बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। एग्जाम्पल, आ, ये जो आपका सोडियम है, अगर मैं सोडियम की बात करूं Na और आपका लो K है, डन बच्चा, ठीक है। अगर मैं इसको वाटर से कराऊंगा, आपका वाटर से कराऊंगा तो आपका क्या बनेगा आपका, आपका बनेगा बोलो सोडियम ऑक्साइड और साथ में आपका बोलो क्या हाइड्रोजन गैस बनेगा। डन है क्या? बाद में यही सोडियम ऑक्साइड ये वाटर्स में डिसॉल्व होके, तो ये सोडियम ऑक्साइड नहीं रहेगा, ये सोडियम ऑक्साइड की जगह क्या बन जाएगा, हाइड्रोजन गैस चला जाएगा बेटा। तो ये बनेगा बोलो कि आपको जल्दी से आपका सोडियम आपका हाइड्रोक्साइड है, पक्की बात है, बोलो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, और साथ में यहां बोलो कि आपका जो हाइड्रोजन गैस है और प्लस में आपका हीट और आपका हीट एनर्जी, इतना ज्यादा हीट बनता है कि इस हीट की वजह से ये जो हाइड्रोजन बना है इसको ये बर्न करेगा। आई रिपीट, सोडियम पोटैशियम, सेम बच्चा पोटेशियम है, अगर आप इसकी जगह पोटेशियम लिखोगे भी फास्ट, अगर बच्चा आप इसकी जगह ना आप पोटेशियम लिखोगे, देखो यार के, तो के प्लस में आपका वाटर है, बताओ क्या बनेगा आपका? बनेगा, डायरेक्टली लिखो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा और प्लस में आपका H2 बनेगा और प्लस में आपका हीट एनर्जी है। यहां इतना ज्यादा ये वायलेंट होता है कि जो हीट एनर्जी बनेगा उससे वो हाइड्रोजन गैस बन हो जाता है। तो सोडियम और जो ये आपका पोटेशियम और जो लिथियम है, इनका वाटर के साथ रिएक्शन बहुत खतरनाक है। तभी देखो प्रोडक्ट के साथ साथ मैंने क्या लगाया बेटा, हीट एनर्जी है। डन है क्या? कैल्शियम का रिएक्शन देखोगे ना, कैल्शियम का जब रिएक्शन तुम देखोगे वाटर के साथ है, तो इस वाले केस में क्या बनेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। बट यहां पर ना आपका जो हीट एनर्जी वाला कंसेप्ट है, हीट एनर्जी बनेगा क्या? नहीं सर, इसका रिएक्शन इतना वायलेंट नहीं होता। चलेगा बच्चा, इसका रिएक्शन इतना वायलेंट नहीं है। वो किसका है? क्योंकि अलग अलग मेटल्स की, बोलो अलग अलग मेटल्स की अलग अलग रिएक्टिविटी है। चलो आपको मैं थर्टी सेकंड देता हूं, क्या आप इसको ट्राई कर सकते हो? जल्दी से जल्दी से इसको ट्राई किया जाए, क्या बनेगा? मैं आपको सिर्फ दे रहा हूं आपका थर्टी सेकंड सोचने के, जल्दी से। और हम एनसीईआरटी से लेट करते चल रहे हैं और हर कोई बच्चा एनसीईआरटी बुक के साथ साथ करते जाए, जल्दी से ट्राई करो क्या कि आप क्या बनेगा। तो देखो जस्ट अ सेकंड बच्चे, यहां पर एनसीईआरटी के साथ हम करेंगे, जस्ट अ सेकंड, हाँ एग्जैक्ट ठीक है, डन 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 बेटा, डन है क्या होता सोचो। तो आप क्या बोलोगे? हाँ जी सर, कि देखो सेम वही कहानी है, यहां क्या बनेगा आपका मैग्नीशियम, बोलो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है। मेरा आपसे क्वेश्चन ये है, क्या मुझे आप बताओ इस केस में आपके हिसाब से हीट एनर्जी बनेगा या नहीं बनेगा? तो आपका आंसर क्या होगा सर? नहीं बनेगा, क्योंकि आपका इसका रिएक्शन इतना वायलेंट नहीं होता। क्या सभी को आया बच्चा? ठीक है, और यहां पर हाइड्रोजन बच्चा मिस हो गया, हाइड्रोजन। क्या सब कर लेंगे? हाँ जी सर। तो ये जो टेबल है ना, इस टेबल से आप बहुत कुछ सीखने वाले हो। आप ये टेबल सेट कर लो, आपका काम हो जाएगा। ये बहुत सारे एक्सेप्शन है और यहीं से सीबीएसई के बोर्ड में क्वेश्चन आते हैं। और डोंट वरी, अभी कितना कॉम्प्लिकेट सा लग रहा है, इसको आप सिर्फ पांच मिनट के अंदर याद करने वाले हो, आई प्रॉमिस। पांच मिनट के अंदर पूरा परफेक्ट आपका सेट हो जाएगा। स्टार्ट करें कि आ जाओ। अब मैंने क्या कहा था कि अलग अलग मेटल्स की अलग अलग रिएक्टिविटी है, यहां पर आ जाओ। कोल्ड वाटर, मान लो कोल्ड वाटर है, अगर कोई मेटल्स कोल्ड वाटर से रिएक्ट कर रहे हैं और कोई करे कि हम कोल्ड से नहीं करेंगे, हम हॉट से करेंगे, हॉट मतलब आपको गर्म करना पड़ रहा है। किन मेटल्स की रिएक्टिविटी ज्यादा होगी, हॉट वाले की या कोल्ड वाले की? जो कोल्ड से कर रहे हैं। इतने बदमाश है, बोलो क्या बोलो आपका ना क का, सब बोले आपका ना क का, क्या बोलना आपका ना क का ठंडा पानी, जल्दी से बोलो आपका ना क का ठंडा पानी। यस सर, मतलब क्या है ना क का ठंडा पानी, बोलो मांगे, जल्दी बोलो मांगे, मांगे आपका गर्म पानी, मांगे आपका हॉट पानी।
फिर से बोलो, ना का का ठंडा पानी मांगे गर्म पानी, ना का का ना सोडियम पोटेशियम कैल्शियम, ये ऐसे Metals हैं जो कि आपके कोल्ड वाटर से रिएक्ट कर जाते हैं। आई रिपीट, कोल्ड वाटर से रिएक्ट कर जाएंगे। मांगे गर्म पानी, मैग्नीशियम कोल्ड से रिएक्ट नहीं करेगा, मैग्नीशियम किससे करेगा? आपका हॉट से करेगा। अब आप मुझे बताओ, यहीं से आपको एक आइडिया मिल गया कि अच्छा जो मैग्नीशियम है पक्का उसकी जो रिएक्टिविटी है वो सोडियम पोटेशियम और कैल्शियम से कम है। और सेम अगर मैं कैल्शियम का पूछूंगा, बताओ कैल्शियम और Na और K में, तो आपने क्या देखा था, सोडियम और पोटेशियम जब आपका रिएक्ट करेगा हीट एनर्जी भी बना रहा था, तो मतलब कैल्शियम की पक्का रिएक्टिविटी आपका इससे कम है। इस तरीके से आप देखोगे सारे Metals को हमने अरेंज कर रखा जो हम पार्ट थर्ड में पढ़ेंगे। हंड्रेड परसेंट है क्या? यस सर। तो बताओ कोई पूछे ऐसे कौन से Metals है जो कोल्ड वाटर से रिएक्ट करेंगे, बोला आपका सोडियम पोटेशियम कैल्शियम है। ऐसा कौन सा जो आपका गर्म से करेगा? अब देखो ये भी गर्म से कर जाएंगे बट ये आपका कोल्ड से करेगा, तो कोल्ड का आपको ध्यान रखना है। मांगे गर्म पानी तो मैग्नीशियम कोल्ड से नहीं करेगा, आपका हॉट से ही करेगा। और यहीं से क्वेश्चन बनने वाले हैं, पक्का आ जाओ। अब कैल्शियम, अब बोलो क्या आपका, जल्दी बोलो, बोलो का मांगे है भैया, है भैया का मांगे, तो आप बोलो हाइड्रोजन मांगे, बोलो का मांगे, हाइड्रोजन मांगे। अब काहे मांग रहे हैं? क्योंकि जब ये हाइड्रोजन मांगेगा तो ये गाना गाएगा, इधर चला मैं उधर चला। कैसे देखो, जब कैल्शियम और मैग्नीशियम का रिएक्शन होता है बच्चा, आई थिंक बेटा यहां पर मैंने जस्ट अ सेकंड यहां पर हाइड्रोजन भी ऐड कर देना, I repeat just a second बच्चा, यहां पर हाइड्रोजन भी ऐड कर देना। अब यहां पर आ जाओ जल्दी से देखो, जब कैल्शियम और मैग्नीशियम वाटर से रिएक्ट करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हाइड्रोजन गैस बनेगा। जल्दी बोलो, ऑब्वियस सी बात है आपका हाइड्रोजन गैस बनेगा या हीट नहीं बनेगा था ना। तो ये जो हाइड्रोजन गैस है ये आपका कैल्शियम और बोलो कैल्शियम और मैग्नीशियम के सरफेस में स्टिक, ये नीचे आके स्टिक हो जाएंगे, जिसकी वजह से कैल्शियम और मैग्नीशियम फ्लोट करता हुआ नजर आता है। हाइड्रोजन गैस बहुत हल्के होते हैं ना, तो नीचे चिपक गए तो ऐसे फ्लोट करेगा, ऐसे फ्लोट करेगा। तो क्या मांगे? हाइड्रोजन, क्योंकि जैसे हाइड्रोजन आएगा ये फ्लोट करेगा। तो अगर आपसे कोई पूछे ऐसे कौन से Metals हैं जब वाटर से रिएक्शन करेंगे तो वहां पर वो फ्लोट करना चालू हो जाएगा। बोलो कैल्शियम एंड, पढ़ा जाए इसको भी fast, calcium and magnesium float as bubbles of H2 stick हो जाता है सरफेस पे। यहां से गिव रीजन भी आ सकता है वाई, तो आप बोलोगे क्योंकि जो H2 है उनके सरफेस पे स्टिक हो गया। ना का का ठंडा पानी मांगे गर्म पानी, का मांगे हाइड्रोजन मांगे। अब यहां पर आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, बोलो क्या है? हाँ जी, तो अब ये कोल्ड वाटर से बहुत ज्यादा रिएक्टिव, ये उससे कम हो जाएगा। यहां पर आ जाओ बेटा, रिएक्शन विथ स्टीम, अब ये बहुत डिमांडिंग है। स्टीम बोले तो क्या आपका वाटर वेपर, स्टीम बोले तो आपका एच टू ओ, ये आपका वाटर वेपर है। कॉल लोगे? यस सर। तो ये इतने डिमांडिंग है, बोलते हैं और ना मांगे गर्म पानी और ना मांगे ठंडा पानी, हम तो स्टीम मांग रहे हैं। इनके भाव बड़े पड़े। और कौन है? मामी जान बहुत डिमांडिंग है। बोलो मामी जान बहुत डिमांडिंग है, लेकिन हमारी तो मामी जान भी नहीं है, हमारी कौन है? अल्फी जान। सब मिलके बोलेंगे बच्चा, बोलो आपका अल्फी, बी फास्ट, अल्फी जान। हमारी जो अल्फी जान है वो बहुत ज्यादा डिमांडिंग है। क्या बोलती है कि मुझे स्टीम चाहिए नहाने के लिए। एग्जाम मान लो, याद करने का तरीका है। बोलो आपका अल्फी जान, अल से एल्यूमिनियम, फी से आयरन, जान से आपका जिंक हो जाएगा, अल्फी जान। फिर से बोलो अल्फी जान। मतलब ये ना कोल्ड से करेंगे ना ये आपका हॉट से करेंगे, इनको स्टीम ही देना पड़ेगा। तो अगर आप मान लो एल प्लस में आप वाटर दोगे तो क्या, अगर वाटर है और ये स्टीम नहीं है तो क्या रिएक्शन होगा? नहीं सर, बिल्कुल भी रिएक्शन नहीं होगा। और एक क्वेश्चन सीबीएसई ने पूछा भी था, क्या मैं वाटर को, क्या मैं कोल्ड वाटर को एल्यूमिनियम के बर्तन पे रख सकता हूं? यस सर, क्योंकि रिएक्शन ही नहीं होगा। <laughs> रिएक्शन ही नहीं होगा। But you can't put the sodium in the water, और भैया फूक देंगे। सेम कैल्शियम है, बट आप एल्यूमिनियम को वाटर के साथ रख सकते हो, हंड्रेड परसेंट है क्या? यस सर। और सेम आपने देखा होगा जो आपके घर में लोहे के बर्तन है उसमें पानी पी सकते हो, क्योंकि एफई वाटर से रिएक्ट करता ही नहीं है। क्या सभी को आया क्या? हाँ जी सर। अल्फी जान को स्टीम ही चाहिए। आई मैं एग्जांपल दिखाऊंगा। अब बोलो क्या है? अब संधू सर की एक्टिंग। हेलो हेलो, हाँ मैं नहीं आ रहा। पब क्यों आऊं आज? पब क्यों आऊं आज? मैं नहीं आ रहा, मेरे घर में पानी नहीं आ रहा। भैया मेरे घर में पानी नहीं आता, मैं पब क्यों, पब क्यों आऊं आज? पब जानते हो ना, डिक्ची डिक्चिक, पब क्यों आऊं आज? बोलो बेटा, बी फास्ट, जल्दी से बोलो आपका, पब क्यों आऊं आज? पब क्यों आऊं आज? पब क्यों आऊं आज? क्योंकि मेरे घर में पानी नहीं आ रहा। ये ऐसे मेटल्स हैं जो वाटर से रिएक्ट नहीं करते, ना स्टीम करेगा, ना कोल्ड वाटर करेगा, ना आपका हॉट वाटर करेगा। तो इनकी रिएक्टिविटी तो और कम हो जाती। बोलो पब क्यों आऊं आज? पब से लेड, क्यों से कॉपर, आऊं से, आऊं से आपका गोल्ड और एजी से आपका सिल्वर हो जाएगा। पब क्यों आऊं आज? आई रिपीट, ना का, का ठंडा पानी मांगे गर्म पानी, का मांगे हाइड्रोजन मांगे, अल्फी जान स्टीम, और साथ में पब क्यों आऊं आज? नो रिएक्शन विथ वाटर, मतलब PB plus water no reaction, PB plus even steam no reaction. क्या ये सबको अच्छे से रट गया? और यहां से आप मानोगे नहीं, बच्चे पूरे साल भर परेशान, कि सर कोई कोल्ड से कर रहा है तो अब मुझे पता है तो उसका सोल्यूशन क्या है कि आपने इसको याद कर लिया इस तरीके से। ये आपने कहीं भी कॉपी पे जहां भी नोट कर रहे होगे, एनसीईआरटी में ना हल्का सा एक पेपर लेना, उसमें नोट करके स्टेपलर कर देना ताकि एग्जाम टाइम में आप यहां से रिवाइज कर सको। यही काम आते हैं। यहां से क्वेश्चन आया, देखो इधर ये वाला जो पार्ट है, देखो यहां से, यहां से क्वेश्चन आया था, बोलो क्या कि आपको दिया था इनमें से कौन सा ऑक्साइड है जो डुअल नेचर दिखाएगा। बहुत सारे ऑप्शन थे, तो वहां पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड और ये था। तो एनसीईआरटी की लाइन से एज इट इज क्वेश्चन उठ के आ जाता है, इसीलिए आपको एनसीईआरटी की हर एक चीज को करना पड़ेगा। कॉल लोगे एग्जैक्टली सर। अब जल्दी से मुझे इसका आंसर बताओ, बोलो कि आपका which one of the following metals do not react with cold as well as hot. इनमें से कौन सा ना कोल्ड से करेगा ना आपका हॉट से करेगा। बोलो क्या सीखा था, क्या सीखा था आपका अल्फीजान। अल्फीजान ऐसे मेटल्स है ना मांगे गर्म पानी ना ठंडा, इन्हें स्टीम चाहिए। And the right answer is आपका एफ ई। अब यहां बिल्कुल ध्यान से देखो बच्चा, आ जाओ। What happens when calcium is treated with water, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से लिया गया है। आ जाओ, क्या होगा जब कैल्शियम को वाटर के साथ, अभी देखा था कि जब कैल्शियम का रिएक्शन आपका वाटर के साथ होगा, पहली बात तो इतना तेज नहीं है जैसे आपका था ना सोडियम पोटेशियम, अगर आप कैल्शियम को वाटर से कराओगे ना तो ये बनेगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लस में आपका बच्चा एच टू बनेगा, और यहां बोलो आपका जो है हीट एनर्जी नहीं बनेगा, हीट एनर्जी नहीं बनेगा, पक्की बात है कि यस सर। तो आपका इसका रिएक्शन इतना वायलेंट नहीं है, पढ़ो it does not react with water, फालतू बातें हैं, इट रिएक्ट्स वायलेंटली नहीं बच्चा, ये तेजी से नहीं, गलत बातें हैं, यस ये ठीक है। देखो इट रिएक्ट्स लेस वायलेंटली, बोलो लेस वायलेंटली विद वाटर। उसके बाद याद है का मांगे, बोलो का मांगे, हाइड्रोजन मांगे, का मांगे बच्चा, हाइड्रोजन मांगे। वो जो हाइड्रोजन है उसके सरफेस में स्टिक हो जाता है, वो फ्लोट करते हैं। Bubbles of hydrogen gas formed stick to the surface of calcium, ये भी ठीक है। तो third and fourth is the right answer. क्या सभी को आया? हाँ जी सर। आगे बढ़े, देखो एनसीईआरटी के हर एक लाइन से क्वेश्चन बनता है। ओके, अब ये setup as it is exam में आया कि मुझे ऐसा सेटअप बना के दिखाओ जहां पर कोई भी आपका मेटल का सैंपल है, कोई भी है, वो आपका स्टीम से रिएक्ट कर रहा है। देखो हुआ क्या, यहां पर है बच्चा क्या, देखो आपका बर्नर है और इसके ऊपर पढ़ो glass wool soaked in water. यहां पर बच्चा क्या आपका ये वुल है और उसको पानी में आपने सोक कर रखा है। आप जब गर्म करोगे तो ऑब्वियस सी बात है जो वाटर है, वाटर से क्या मिलने वाला आपका एच टू गर्म करोगे तो आपको स्टीम मिलेगा, और ये स्टीम आगे जाके किससे भिड़ने वाला है, आगे जाके आपके मेटल के सैंपल से। और अभी सीखा था कौन से ऐसे मेटल्स हैं जो आपके स्टीम से रिएक्ट करते हैं, बताओ अल्फी जानना। तो इस सैंपल में हो सकता है आपका एल हो, हो सकता है आपका एफ ई हो, हो सकता है आपका जिंक हो। मैं एफ ई के एग्जाम्पल को लेके यहां चीजें करवाने वाला हूं।
हंड्रेड परसेंट है क्या? यस सर। और साथ में बोलो कि आपका हाँ जी यहां से एक पाइप है और इस पाइप को ऊपर ले जाया गया, डन है बेटा डन, इसे ऊपर की तरफ है पक्का। देखो तो बताओ कौन सा गैस दिखने को मिल रहा है आपका? हाइड्रोजन गैस है। तो हमने क्या सीखा आज देखो बेटा, ये आपका मान लो एल है, अगर एल प्लस में आपका वाटर होगा और ये आपका मान लो बच्चा स्टीम है, ये जी है, तो क्या बनेगा? ऑब्वियस सी बात है मेटल प्लस में आपका वाटर, मेटल का ऑक्साइड है, तो आपको A L two O three मिलेगा और साथ में आपका हाइड्रोजन गैस मिलेगा। अब जो मैं रिएक्शन लिखने जा रहा हूं बहुत ज्यादा काम किया है। अब मैं जो बच्चा रिएक्शन लिखने जा रहा हूं बहुत ज्यादा काम किया और ये आपको सीखना है। डन है क्या? आप यहां स्टेट लिखो, आपका एस सॉलिड हो गया और ये बेटा आपका सॉलिड बनेगा और ये आपका गैस बनेगा। देखो ये जो Fe है, Fe प्लस में H2 है, अब ये बिल्कुल ध्यान रखना, ये सॉलिड और ये आपका गैस, गैस वाला स्टीम है। तो बताओ यहां पर Al2O3 क्यों बना? बहुत सिंपल है सर, बिकॉज Al का चार्ज प्लस का थ्री होता है और O का माइनस का टू होता है। अब आप बताओ, आपने पढ़ा था कि जो Fe है, Fe का चार्ज तो टू भी होता है और Fe का चार्ज तो थ्री भी होता है। ध्यान दो, जब Fe का चार्ज टू होता है प्लस का टू, तो इसे क्या बोलते हैं? फेरस। क्या बोलेंगे बच्चा आपका? फेरस है। और जब ये प्लस का थ्री होगा तो इसे क्या बोलेंगे आपका? फेरिक है। जब प्लस का टू होगा तो इसे क्या बोलेंगे आपका? फेरस। और जब प्लस का थ्री होगा तो इसे क्या बोलेंगे आपका? फेरिक बोलेंगे। तो यहां कौन सा वाला बनेगा? तो हम यहां देखते हैं बच्चा, यहां ऐसा ऑक्साइड बनने वाला है जहां पर प्लस का टू भी है प्लस का थ्री। सर कैसे आ जाओ, मान लो आपका Fe और ये O है, अगर ये प्लस का टू होता तो क्या बनता? ये बनता आपका FeO। अब मान लो अगर Fe प्लस का थ्री भी होता तो क्या बनेगा आपका? O माइनस का टू है, ये बनेगा आपका ऐसे से इसको इससे आपका Fe2O3। अब इन दोनों को जोड़ दो, क्या कर दो? जोड़ दो। तो Fe एक है और यहां पर Fe दो है, तो ये बनेगा Fe3 और आपका ये O एक और तीन, अब चार, क्या बनेगा वीफास आपका? बोलो Fe3O4। और इसका नाम मुझे बताओ, इसका नाम बहुत ही सॉलिड बच्चा, और साथ में कौन सा गैस बनेगा आपका? हाइड्रोजन गैस बनेगा। डन है क्या? देखो और इसका नाम बताओ, यहां पर Fe प्लस का टू भी है और Fe प्लस का थ्री भी है, तो प्लस के टू से क्या आएगा बच्चा? फेरस, और प्लस के थ्री से क्या आएगा? फेरिक। तो नाम बताओ, बोलो फेरोसोफेरिक, बोलो आपका फेरोसोफेरिक ऑक्साइड, बोला जाए बेटा फेरोसोफेरिक ऑक्साइड। दोनों आ गए, प्लस का टू भी आ गया प्लस का थ्री भी आ गया। और अगर आपको याद होगा बच्चा, जब तुम Class 10 में आए होगे और आपको बैलेंसिंग सिखाई गई होगी, तो सबसे पहली रिएक्शन जिससे आपको बैलेंसिंग सिखाई थी वो यही थी। कुछ याद आया आपको? Fe तीन है तो यहां पर तीन लगा दो, H आपके दो हैं, आपके H कितने आपका बी फास्ट दो, यहाँ भी दो है, और O चार है तो यहाँ पर बी फास्ट जल्दी से, हाँ जी ओके आपका, तो यहाँ चार लगा दो, और ऐसा करने से आपका ये आठ हो गया, ये आपका आठ हो जाएगा, तो यहाँ भी चार लगा दो। कुछ याद है आपको? कुछ याद है आपको? इसी से बैलेंसिंग सिखाई गई होगी। तो यहाँ पर जो बना था फेरोसोफेरिक है। तो ये पूरा सेटअप बहुत ज्यादा वीआईपी बेटा, सीबीएसई ने थ्री मार्क्स का क्वेश्चन एज इट इज यहां से पूछा था।
हंड्रेड परसेंट है क्या? ये हर एक चीज आपको नोट करनी है अपने एनसीईआरटी पर। सभी को आया बेटा? हाँ जी, चलो के अब आ जाओ। यहां पर क्या पूछा गया पढ़ो, इनमें से कौन सा ऑक्साइड है आयरन का जो कि आपका मिलेगा जब मैं आयरन को स्टीम से कराऊंगा। जब मैं, पहली बात तो ये रिएक्शन बहुत धीरे होगा, तो इस हिसाब से बोला है प्रोलॉन्ग, मतलब बहुत देरी में होगा। तो बताओ अभी देखा था जब Fe को किससे कराएंगे, स्टीम से, क्या बनेगा Fe3O4, and that's the right answer. बोलो कि आपका Fe3O4 है। क्या सभी को आया? और ये भी आपका PYQs है। अब देखो ये भी आपका PYQs है। तो अगर आप lectures भी कंप्लीट करते हो ना तो बहुत सारे PYQs आप कर रहे हो मेरे क्लास में, हंड्रेड परसेंट है क्या? एंड बच्चा दिल से बोलूं बहुत सही जगह आए हो, बहुत सही जगह, कहीं नहीं जाना यार, हंसते खेलते पूरी जर्नी है। ये लोगों ने बहुत डरा रखा है, बोर्ड बोर्ड है बोर्ड है बोर्ड, अरे बोर्ड है तो अच्छी बात है, कुछ मजा आएगा, कुछ पेपर पढ़ के हम करेंगे। ये देखो ना, क्यों डरते हो यार, पढ़ो उससे पहले अपना सिलेबस करोगे ना तो सत्तर से अस्सी परसेंट जो फियर है वो खत्म हो जाता है। चलो क्या आ जाओ यहां पर, ठीक है। अब बच्चा ये आपके लिए बहुत आसान है क्योंकि ये कुछ नया परेशान नहीं करेगा, नया था। मेटल प्लस में ऑक्सीजन, मेटल का ऑक्साइड, मेटल प्लस में वाटर, मेटल का ऑक्साइड प्लस में हाइड्रोजन, और कुछ मेटल के ऑक्साइड। जैसे एग्जांपल अब बताओ, ये जो मेटल का ऑक्साइड ना, ये वाला, ये जो है, ये बना है, ये वाटर पे डिसॉल्व होगा नहीं होगा, तो क्या आगे हाइड्रो ऑक्साइड बनेगा? नहीं सर। जैसे जब आपका कैल्शियम प्लस वाटर था, कैल्शियम हाइड्रो ऑक्साइड, क्यों? क्योंकि जो कैल्शियम ऑक्साइड वो वाटर में डिसॉल्व हो गया था, बट ये तो नहीं होता, सेम ये भी नहीं होगा बेटा, ठीक है। आ जाओ, चलो यहाँ पर आ जाओ, देखा जाए, बोलो क्या है। ये हमने सबने सीखा हुआ है, कुछ नया नहीं आपके लिए, कि जब भी किसी मेटल को हम आपका डाइल्यूट है, अब सर डाइल्यूट क्या होता है, ये ज्यादातर हम जब रिएक्शन कराते हैं ना तो हम कॉन्सेंट्रेट नहीं लेते, डाइल्यूट ही लेते हैं, क्योंकि वो मतलब बेसिकली ऐसे मान लो ना कि जो कॉन्सेंट्रेट बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ है तो वो आपको नुकसान करेगा, तो ज्यादातर देखोगे आप डाइल्यूट ही कराते हैं, मतलब यहाँ पर वाटर का कंटेंट है, आ जाओ। तो मेटल प्लस में डाइल्यूट एसिड है, बोलो क्या, तो यहां पर होता क्या है, मान लो कि एसिड आपका HCl है, आपका यहां पर अच्छा मान लो कि या H two S O four है, ये ये, और सेम बेटा यहां बोलो कि आपका एच एन ओ थ्री है, पक्की बात है क्या। अभी इसके आगे स्टार बना लो, ठीक है, क्यों बताऊंगा बेटा आपका, आ जाओ। तो देखो होता क्या है, जो मेटल है, मान लो देखो क्या सभी को दिख रहा है, और मैं इसी सीरीज की बात कर रहा था आर एस, इसको क्या बोलते हैं बेटा, Reactivity series है, ये बहुत काम किया। फिर से बोला एक बार, वैसे इसको हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे, पर लेकिन सुन लो, का ना कालू मांगे आलू जान फिर पांच बार हाँ क्यों हाँ जी आज आऊं, और इसके आगे जोड़ लो पीटी, का ना बेटा पटना, पीटी से प्लेटिनम है। तो आप मुझे बताओ ये जो एच है ना, ये आप मानोगे नहीं, ये एच आपका नॉन मेटल है, इसे क्यों रखा गया है बहुत डिटेल में समझोगे, रेफरेंस के लिए है। आप जब क्लास इलेवन ट्वेल्थ में जाओगे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ोगे वहां सीखोगे। अभी ध्यान हाँ है, ये नॉन मेटल है, इसके ऊपर जितने भी मेटल्स हैं वो पक्की बात है हाइड्रोजन से ज्यादा रिएक्टिव है, इसके ऊपर जितने भी मेटल्स हैं वो हाइड्रोजन से रिएक्टिव हैं, तो क्या इनके पास इतनी हिम्मत है कि वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर सकता है? जल्दी बोलो, क्या वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करेगा? आपका आंसर यस है। तो आपका ये जो मेटल है अगर वो इस H से ज्यादा रिएक्टिव है, एग्जाम्पल अगर इसके नीचे आओगे तो क्या आपको रिएक्शन मिलेगा? नहीं सर। इसके ऊपर वाले मेटल उस एसिड, देखो ये जो एसिड है उसमें जो H है उसको क्या करेंगे? डिस्प्लेस करेंगे, और क्या होगा बी फास्ट, आपका उसको बाहर निकाल देंगे। और फिर जो आपके पास एसिड है उसका नेगेटिव पार्ट बचेगा ना, बी फास्ट, उसका जो नेगेटिव पार्ट है उस नेगेटिव पार्ट से वो मेटल दोस्ती करके आपका सॉल्ट बना लेगा। बहुत प्यारा सा एग्जाम्पल यहां देखो, आपके पास Mg है तो इस Mg ने देखो ये रहा आपका Mg, ये आपका Mg है, ये Mg आपका हाइड्रोजन से ऊपर है, देखो हाइड्रोजन से ऊपर है, तो इस Mg के पास इतनी हिम्मत है कि इस H को डिस्प्लेस करेगा। तो इसको कर दिया आपका ये H2 बाहर आ गया, और ये जो M है, Mg है, ये प्लस और ये जो माइनस है वो दोस्ती करके MgCl2 बना लेंगे। सेम आ जाओ, ये जिंक आपका Cl को S को डिस्प्लेस कर दिया और जिंक और Cl ने दोस्ती कर ली, जिंक क्लोराइड है। सेम बच्चा एल्यूमिनियम प्लस में आपका ये Cl देखो एल्यूमिनियम क्लोराइड हो गया और H को बाहर निकाल दिया। अब यही रिएक्शन अगर मान लो ये मेटल है, अगर मैं इसकी जगह ये नॉन मेटल कर दूं तो मुझे बताओ क्या वो रिएक्शन मिलेगा? तो आपका आंसर नो है। यहां से बहुत बढ़िया कंसेप्ट आप सीखने वाले हो। पता आपको ये H2 बना कैसे है, ये प्लीज समझना, अगर आपको आया तो बहुत अच्छी बात है। देखो आप मुझे बताओ, एग्जाम्पल मान लो ये आपका Mg है, ठीक है, और प्लस में आपका HCl है। आ जाओ, MgCl2 बना कैसे, देखो आ जाओ। अब मान लो इसका तुम सोल्यूशन लोगे तो आपने क्या पढ़ा था, चैप्टर सेकंड का रिकॉल करते हैं, एसिड अपने एक्वेस सोल्यूशन पे टूट जाता है, तो टूटेगा क्या बनेगा बोलो आपका H प्लस बनेगा और साथ में आपका Cl माइनस बनेगा। डन बच्चा बाड़ी? हाँ जी सर। तो अब आप मुझे बताओ ये जो मेटल है, बी फास्ट, ये जो मेटल है, ये मेटल के पास ना टेंडेंसी होती है, आप पढ़ोगे कि ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है। बी फास्ट बोलो आपका ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है, कुछ ऐसा। अगर आपको समझ में आया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है। बस जान दो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर 12 होता है, तो इसके पास 12 इलेक्ट्रॉन्स है, जिनमें से दो को डोनेट कर दिया। क्यों करा ये आप पार्ट 4 में पढ़ोगे, दो कर दिया। अब आप बताओ ये जो हाइड्रोजन है, बी फास्ट, ये हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन की कमी है क्योंकि इसका चार्ज प्लस है, तो प्लस चार्ज है माइनस कम है, तो ये क्या करेंगे बच्चा, बी फास्ट इलेक्ट्रॉन से दोस्ती करके आपका H बनेगा। सेम एक और H प्लस एक और इलेक्ट्रॉन से भिड़ के आपका H बनेगा, और ये दोनों जुड़ के आपका H2 बन जाता है। तो बताओ कि अगर इस मेटल के पास ये टेंडेंसी है कि ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है, तभी तो इलेक्ट्रॉन दे पाया, तभी तो हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन दे पाया। अगर इसके पास टेंडेंसी नहीं होती तो क्या ये आपका हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन दे पाता? नहीं सर। आप खुद सोचो, तभी कहते हैं कि जो मेटल्स होते हैं ना वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, उनके पास एक टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट करने की, बट जो नॉन मेटल्स हैं इनके पास टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करने की। तो जो खुद एक्सेप्ट करता है वो हाइड्रोजन को कैसे देगा?
तो अगर आपसे पूछे कि नॉन मेटल का रिएक्शन क्यों नहीं है, बिकॉज नॉन मेटल्स इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, वो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करते हैं, तो वो आपका H प्लस को, बोलो H प्लस को इलेक्ट्रॉन नहीं दे पाएगा। अगर ये कंसेप्ट आया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो एक बार फिर से रिवर्स करो, देखो फिर भी नहीं आया बच्चा, जब मैं पार्ट फोर पढ़ाऊंगा तो वहां अच्छे से पढ़ा दूंगा पक्का ना। तो मेटल्स आर इलेक्ट्रोपॉजिटिव और नॉन मेटल्स आर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो मेटल्स के पास टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करने की और नॉन मेटल्स के पास एक्सेप्ट करने की। क्या सभी को अच्छे से आया? हाँ जी। अब सर आपको याद हो, अगर आप सबको याद हो, जब मैं Class 10 में chapter second acid base and salt को पढ़ा था, तो मैंने आपसे एक बात कही थी, बोलो क्या बेटा, कि मेटल का रिएक्शन जब भी एच एन ओ थ्री के साथ होता है थोड़ा सा अलर्ट हो जाओ, क्योंकि एच एन ओ थ्री आपका एक्सेप्शन है, ये बहुत जरूरी है, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो हुआ क्या है, यहां पर ये जो एच एन ओ थ्री है, यहां पर आ जाओ, देखो बी फास्ट पढ़ा जाए, पढ़ो क्या, देखो hydrogen gas is not evolve जब मेटल को कराएंगे नाइट्रिक एसिड के साथ है। देखा जाए बेटा, अब ये आप कह रहे हो सर ये कैसे हुआ, हमने तो पढ़ा था कि मेटल को जब आप एसिड से कराओगे सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन, और ये आपको पता है ना बेटा हाइड्रोजन गैस को कंफर्म करने के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं, ये अच्छे से पता होगा आपका पॉप साउंड टेस्ट है, ये हम बहुत बार पढ़ चुके हैं, पॉप साउंड टेस्ट है कि hydrogen gas always burns with a pop sound है। डन ना बच्चा, अब यहां पर आ जाओ। तो सर ये क्या बात हुई कि जब मैं, अ, अ, नाइट्रिक एसिड, बोलो आपका एच एन ओ थ्री, कि एच एन ओ थ्री के साथ जब मैं मेटा हाइड्रोजन को करा रहा हूं, बोलो हाइड्रोजन को जब मैं इसके साथ करवा रहा हूं, तो आप ये कह रहे हो कि एच टू नहीं बनता। हाँ जी सर, तो कैसे, इसको समझने के लिए आप मुझे बताओ कि आपको पता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है? बी फास्ट, क्या आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पता है? आपका आंसर यस होगा। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो सब्सटेंस होते हैं जिनके पास ये हिम्मत है कि ये सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? उसको ऑक्सीजन डोनेट करके। मान लो कि अगर सपोज एक बंदा है वो एलआईसी का एजेंट है, उसने मेरी एलआईसी कर दी तो वो मेरे लिए एलआईसी का एजेंट बन गया। सेम अच्छा, मैं आपका हेल्पिंग एजेंट हूं, मैं आपकी हेल्प कर रहा हूं, और आप लर्निंग एजेंट, आप पढ़ाई कर रहे हो। वैसे ही मान लो कि एच एन ओ थ्री, इसका एक अपना नेचर है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, मतलब ये ऑक्सीजन डोनेट कर पाता है और डोनेट करके उसको ऑक्सीडाइज करेगा। ऐसी कुछ होता है। मान लो अगर मेरे पास कोई मेटल आपका, आ, मान लो एक्स मेटल है, मेरे पास एक्स कोई मेटल है और मेरे पास एच एन ओ थ्री है, बोलो आपका एच एन ओ थ्री है, तो आपका सिंपल सी बात है क्या बनेगा, यहां पर सॉल्ट बनेगा, यहां सॉल्ट प्लस में आपका हाइड्रोजन गैस है। अब होता क्या है, ये एच एन ओ थ्री क्या बोलेगा, ओए मैं एल आई सी का एजेंट नहीं हूं <laughs> मैं किसका एजेंट हूं, आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हूं, तो मैं तुझे क्या दे रहा हूं, मैं तुझे ऑक्सीजन दे रहा हूं। बी फास्ट, मैं तुझे क्या दे रहा हूं, आपका ऑक्सीजन है। ये इसको ऑक्सीजन दे देगा और एच टू तुरंत इससे कंबाइन करके क्या बन जाता आपका एच टू ओ। अब आप मुझे बताओ इसका नेचर कैसा आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसकी वजह से क्या करा, जो हाइड्रोजन बना था उसको ऑक्सीडाइज कर दिया। आई रिपीट, उसको ऑक्सीडाइज कर दिया। और जब कोई बंदा किसी को ऑक्सीडाइज करेगा तो वो खुद क्या हो जाएगा, रिड्यूस। और ये आपने पढ़ा भी था कि जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है वो रिड्यूस हो जाता है। ऐसे मान लो ना एग्जांपल, अगर मेरे पैसे हैं, मैं आपको दे रहा हूं, तो मैंने आपको सारे पैसे दे दिए तो मेरे पैसे कम हो गए ना, तो अगर इसने इसको ऑक्सीडाइज किया तो खुद क्या हो गया, आपका रिड्यूस हो गया, उसने आपका ओ खो दिया, पक्की बात है रिड्यूस हो जाएगा। बोलो हाँ है ना। आ जाओ देखो क्या लिखा पढ़ो, Hydrogen gas is not evolve when a metal reacts with nitric acid. Why? यहां से क्वेश्चन पूछा वाई, क्योंकि आ जाओ बेटा आपको आइडिया मिला, बिकॉज बोलो आपका because it is because HNO3 एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये आपके H2 को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज, और क्या बना देगा, वाटर, और खुद आपका क्या हो जाएगा, रिड्यूस, और रिड्यूस होके बन जाता है N2O, NO या NO2। बोलो N2O, NO या NO2, इसे बोलते हैं नाइट्रस ऑक्साइड, लिख लो इसे नाइट्रस ऑक्साइड बोलते हैं बच्चा, और इसे बोलते हैं आपका नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, और इसे बोलते हैं nitrogen dioxide. I repeat, nitrous oxide, nitrogen monoxide, nitrogen dioxide है। तभी कहते हैं केमिस्ट्री जितनी पढ़ो उतनी ज्यादा एक्सेप्शन सी लगती है। देखो इतनी सारी छोटी छोटी बातें होती है, बट हम क्या कर सकते हैं, लिमिटेड चीजें पढ़ के, मतलब बेसिकली आप एनसीईआरटी को ग्रैब करके अपने बोर्ड को फोड़ सकते हो। जैसे क्लास 11 पे जाओगे आप मानोगे नहीं बेटा, बहुत सारी चीजें चेंज हो जाती हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि ह-, जल्दी जल्दी से ना आप 10th को इतने स्ट्रॉन्ग कर लो कि जब इलेवेंथ ट्वेल्थ में जाओ तो वहां बेसिक सीखना पड़े। ये बच्चे गलती करते हैं कि 10th को one shot one shot one shot one shot करके जल्दी खत्म कर देंगे, आपने हर एक कंसेप्ट नहीं सीखा, तो जब जब क्लास 11th पे जाओगे तो वहां परेशानी हो जाती है। इसलिए कहता हूं टाइम दो, आप लेक्चर को टाइम दो, समझो, एनसीईआरटी की हर एक लाइन करो, बहुत स्ट्रांग हो जाओगे, 100% है। छोटी छोटी बातें, और जितना ज्यादा लर्निंग करोगे उतना ज्यादा लर्निंग पावर बढ़ेगी, आपके कहते हैं याद करने की टेंडेंसी बढ़ जाएगी, जल्दी सीखने की बढ़ जाएगी। पक्का आ जाओ बेटा, ठीक है। तो देखो क्या है, तो हमने क्या सीखा कि ये सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा, बट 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 रिश्वतखोरी कर रहा है, क्या बोल रहा है, मांगे मनी। ये प्लीज नोट कर लो, बोलो मांगे मनी, क्या मांग रहा है बच्चा, मनी। ये कह रहा है जो मुझे मनी देगा, जो मुझे मनी देगा मैं उसको ऑक्सीडाइज नहीं करूंगा। <laughs> अच्छा देखो क्या बोलो, मांगे से बेटा बोलो क्या आपका, मैं, अ, मांगे से आपका एमजी और मनी से आपका एमएन, मांगे से आपका एमजी, मनी से आपका एमएन है। तो ये जो मैग्नीशियम और एमएन से मैग्नीज है, बोलो मैग्नीशियम और बच्चा आपका मैग्नीज है, ये ऐसे मेटल्स हैं जो आपका, अगर मैं इसका बहुत डाइल्यूट, बहुत डाइल्यूट सोल्यूशन लूंगा ना तो ये आपका हाइड्रोजन गैस दे देगा। लो फिर से एक्सेप्शन, बोलो मांगे मनी कि आपका नाइट्रिक एसिड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बट अगर मैं पूछूं बेटा Mg प्लस में HNO3 बताओ, तो ये एक्सेप्शन है, यहां क्या बनेगा, यस हाइड्रोजन बन जाएगा, अभी फर्स्ट हाइड्रोजन बन जाएगा और ये Mg इससे बढ़ेगा, क्या बनेगा आपका Mg आपका NO3 का ट्वाइस बन जाएगा। That's it, this is the power of chemistry. Done done order, magnesium nitrate plus आपका हाइड्रोजन गैस है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बार बार फिर से देखना। 100% है क्या? यस सर। अब यहां पर आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। तो हमने क्या सीखा, मेटल प्लस में ऑक्सीजन, मेटल का ऑक्साइड।
मेटल प्लस में वाटर, मेटल का ऑक्साइड प्लस में हाइड्रोजन। हमने तीसरा सीखा यहां बोलो क्या है कि जब हम मेटल को किससे कराएंगे, जल्दी बोलो, डाइल्यूट एसिड से, सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस है। अब हम क्या सीखने जा रहे हैं, तो आपने पढ़ा था डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, कुछ याद आया? कुछ याद आया? बोलो क्या है, मान लो मेटल ए है और ये आपका सॉल्ट सोल्यूशन ऑफ बी है। इसको बहुत प्यारे से एग्जाम्पल से समझते आ जाओ। ये मेटल आपका बोलो ए है और ये आपका सॉल्ट सोल्यूशन ऑफ बी है, क्योंकि यहां पर जो मेटल वो आपको कॉपर है, ये बी मान लो, ये बी का सोल्यूशन है, ये आपका बोलो कि कॉपर सल्फेट है और ये आपका आयरन है। अब आप मुझे बताओ जल्दी से, मुझे अच्छे बच्चों के आपका ये आपका आयरन बेटा और ये बोलो क्या कॉपर सल्फेट है। तो यहां पर ये जो एफ ई है सेम वही क्या काम आएगा बोलो, सेम Reactivity series काम आएगा। आप मुझे बताओ, अभी सीखा था ना, क्या एफ ई कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है? यस नो। क्या एफ ई कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है? यस सर। तो अगर ये मेटल ए इस मेटल बी से ज्यादा रिएक्टिव होगा तो क्या ये इसको डिस्प्लेस करेगा? यस सर। देखो डिस्प्लेस कर दिया, मेटल बी को बाहर कर दिया और इसका सोल्यूशन बनेगा सॉल्ट सोल्यूशन ऑफ ए। मतलब देखो ये मेटल ए था और ये बी का सोल्यूशन था, तो बी को बाहर कर दिया गया है और ए और इसने दोस्ती करके ये बन गया। क्या सभी को आया? और जब हमने सीखा भी था कि आपके पास में यहां बोलो क्या है, ये जो कॉपर सल्फेट है, कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन कौन से कलर का होता है? ब्लू, ये आपका ब्लू रंग का है। और जो आपका फेरस सल्फेट का सोल्यूशन है ये कौन से कलर का होता है? बोलो पेल ग्रीन, बोलो पेल ग्रीन है। तो जब आप और ये जो जब आपने आयरन के नेल को डिप किया कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन जो ब्लू रंग का है, तो आप देखो ब्लू से क्या हो गया बेटा, वो आपका पेल ग्रीन, क्योंकि क्या बन गया, फेरस सल्फेट है। और ये जो कील था उसके ऊपर देखो ब्राउन रंग का डिपोजिशन है, क्योंकि जो ये कॉपर बना है ना कॉपर, ये कॉपर आपका उस कील के ऊपर डिपॉजिट होगा। तो ब्राउन कोटिंग किसकी वजह से आई बच्चा, कॉपर की वजह से। I repeat, brown coating copper की वजह से आई है और जो आपका सोल्यूशन फेड हो गया है वो आपका फेरस सल्फेट की देन है। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, क्या बताओ इसका रिवर्स पॉसिबल है? क्या इसका रिवर्स पॉसिबल है? आपका आंसर नो होना चाहिए। क्या इसका रिवर्स पॉसिबल है? नहीं सर, कॉपर एफई को डिस्प्लेस नहीं कर सकता। ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं और बच्चे कर देते हैं। <laughs> सॉरी यार, मतलब मैं आपका मजाक नहीं उड़ा रहा, कर देते हैं कि कॉपर बनेगा सर, ले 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 सर। <laughs> मेरे बच्चों ये सबको सीख रहे हैं, सिली मिस्टेक नहीं करनी, आप मानोगे नहीं। अच्छा खासा बच्चा क्या कर जाता है, एसएम। एसएम क्या होता है आपका, संतोष, संतोष महान नहीं बेटा, बोलो सिली मिस्टेक, सिली मिस्टेक नहीं करनी। अगर आप सिली मिस्टेक करोगे दिक्कत हो जाएगी। और यहां पर देखो क्या बेटा, ये अब सेम दिखाया गया कुछ इस तरीके से, आयरन नेल के ऊपर ब्राउन रंग का डिपोजिशन नजर आएगा। और यहां पर नोट कर लो बच्चा, कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन ब्लू रंग का, फेरस सल्फेट का पेल ग्रीन है। और ये जो एल बोलो आलू जान आपका एल्यूमिनियम सल्फेट है, एल्यूमिनियम सल्फेट और जो आपका जिंक सल्फेट है, इसका जो सोल्यूशन होता है वो क्या होता है आपका, कलरलेस है, कलरलेस है, जो आपने चैप्टर सेकंड में भी पढ़ा था। डन है क्या? डोंट वरी। अभी कैसे क्वेश्चन आते हैं सर इस चैप्टर से, हमें क्वेश्चन का आइडिया नहीं मिल रहा। मैंने क्या करवाया, आप तभी मैं ना चैप्टर्स का रिकॉर्डेड वर्जन दे रहा हूं, बहुत टाइम बचता है। और ये आप एग्री भी करोगे। आप जब वीडियो देख रहे हो मुझे कमेंट करना, सही बताना, क्या रिकॉर्डेड से टाइम बचता है? आपका आंसर यस होगा। तभी मैं कहता हूं जब लेक्चर रिकॉर्डेड देखो, क्वेश्चन सब लाइव कर सकते हो ताकि डाउट पूछ सको। लेक्चर जितना हो सके फास्ट करके टाइम बचाई करो ताकि हर एक चीज मिस ना हो। कोई लाइव करता हूं मैं क्या करता, बच्चा आपको आ रहा है, जल्दी बोलो आपको आ रहा है, हाँ चैट पढ़ पा रहा हूं, हाँ सबको आ रहा है, हाँ <laughs> तो आपका टाइम मिस होता। हंड्रेड परसेंट है क्या? यस सर। तो सभी को आया ना, तो हमने सीखा आ जाओ, ओके। एंड अब बारी बोलो किसकी आपका, अब बारी आपका होमवर्क की। बस एक क्वेश्चन दूंगा आपको होमवर्क में, एक क्वेश्चन आपको दूंगा। अच्छा होमवर्क में बोलो क्या है, जनरली बोलो आपका, जनरली जब मेटल का रिएक्शन वाटर के एसिड के साथ होता है तो आपको सॉल्ट और हाइड्रोजन मिलता है। इनमें से कौन सा एसिड है जो हाइड्रोजन गैस नहीं देता, इसको छोड़ के, मैग्नीज और मैग्नीशियम को छोड़ के। अभी हमने इसके ऊपर एक क्वेश्चन भी किया था, आप ये आराम से कर सकते हो। पक्की बात है बच्चा, आ जाओ मेरे प्यारे बच्चों। अब क्लास के एंड में ना मैं आपको एक छोटी सी बात अपडेट करना चाहता हूं। जिन बच्चों को नहीं पता, आप सब मुझे कहां फॉलो कर सकते हो, अनअकैडमी के एप्लीकेशन के अंदर। आप मानोगे नहीं, यहाँ इतनी सारी क्लास बच्चे मैं कर रहा हूं। जैसे आप यूट्यूब से पढ़ रहे हो, वैसे अनअकैडमी के ऐप के अंदर ना दो क्लास होते हैं। देखो, एक होता है स्पेशल क्लास। ये जो स्पेशल क्लास होती है इसके लिए आपको कोई पैसे नहीं देने। सॉरी मैं ऐसे वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूं, बट कोई प्राइस नहीं है। बट अगर आप मेरे पेड बैच को ज्वाइन करना चाहते हो, ऑब्वियस सी बात है, आप मुझे बताओ, आप ऑफलाइन नहीं जाते क्या? आपको लग रहा है कि नहीं संतोष सर हम आपसे ना ऑनलाइन पढ़ के भी बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, तो आप मेरे पेड बैच को ज्वाइन करो, ऑलवेज वेलकम है। बट अगर आप यहां से पढ़ पा रहे हो तो यहां से पढ़ लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। बस बच्चे ये आपके नीड के अकॉर्डिंग, और ये कड़वा सच है, आप में से बहुत सारे बच्चे पक्का पेड बैच से पढ़ते भी होंगे। तो अगर आपको लगता है कि यार हम संतोष सर का पेड बैच ज्वाइन करके और अच्छे सीख सकते हैं, उन्हें और डाउट सॉल्विंग और असाइनमेंट कर सकते हैं, तो आप मेरे पेड बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। बट मैं बोलूंगा आप मुझे फॉलो जरूर करो अनअकैडमी के ऐप के अंदर। कुछ नहीं करना, अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड करना है और बस जब फर्स्ट टाइम क्लास में आओगे तो आपने ये कोड यूज करना है ज्ञानी ट्वेंटी टू। इस कोड से आप मेरी सारी जो ये क्लास होती है, और ये अगर आप इस कोड का यूज करके इस पेड बैच में एनरोल करोगे तो आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। जल्दी करो यार, क्या करें भाई की बेइज्जती कराओगे, जल्दी इसको टेन के फॉलो कराओ पक्का ना। और सर कौन सा पेड बैच आ जाओ, और इनको मैं डिफाइन कैसे करूं, दिगराज सर यार कौन नहीं जानता, ये आपको इस बैच में एसएसटी पढ़ाएंगे। मैं साइंस कवर कर रहा हूं, रश्मि मैम इंग्लिश और शिवम सर आपका मैथ्स कर रहे हैं। तो आप भी मेरे तरक्की बैच 2.0 में ज्वाइन कर सकते हो और 1.0 भी चल रहा है और अभी एक बैच और आने वाला है। तो साथ में यहां पर जितने भी लेक्चर हो चुके हैं रिकॉर्ड वर्जन मिल जाएंगे, बाकी हम लाइव भी करते चलेंगे। डन है क्या? यस सर। सो ये जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है इसका आंसर मुझे आप कहां दोगे, कहां दोगे? हाँ जी सर, आपका कमेंट पे, और मुझे बहुत खुशी होगी। और बच्चा जो मेरा पेड बैच है आ, उस पे ना सेम वही कोड है, बोलो कौन सा कोड है आपका, ज्ञानी ट्वेंटी टू। इस कोड से आपको क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अब ये कोड नोट करना, class nine tenth eleven twelfth JEE NEET, जब भी आप सब्सक्रिप्शन लोगे इसी कोड से लेना ताकि डिस्काउंट आपको मिल जाए। And yes we have completed the lecture. मजा आया।
अब जो नेक्स्ट पार्ट होगा वहां पर हम पढ़ेंगे Reactivity series के ऊपर। ये बाल भी खराब हो गए। <laughs> हम क्या पढ़ेंगे सबका बोलो, Reactivity series के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके डिस्प्लेस होता है, और बहुत शॉर्ट सा लेक्चर होगा बट बहुत काम का होगा। सो, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पे, इसका आंसर जरूर देना। जाते जाते आवाज नहीं आ रही, सब मिलके बोलेंगे अच्छे बच्चे कैसे, संतोष सर जैसे, हे बी के एस एच रक्स।